आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि name the enzymes that curdle milk. अब इस क्वेश्चन का मतलब क्या है? ये हमसे क्या पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी एंजाइम है जो मिल्क को कर्डल में कर कह सकते हैं, कर्ड में कन्वर्ट करती है। ओके, तो देखो अब ये बात कर रहा है किसकी, DIGESTION की टाइप की। अब DIGESTION में क्या होता है कि अगर अपना मिल्क बॉडी में एंटर कर रहा है, ठीक है, मान लो कि अभी नॉर्मल फॉर्म में एंटर कर रहा है लिक्विड फॉर्म में, ओके, अभी ये क्या कहते हैं, कर्ड में कन्वर्ट नहीं हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे अपना क्या है, ये एलिमेंट्री कैनाल वाला पोर्शन है, ये अपना ईसोफेगस, यहाँ पे अपना स्टमक, ठीक है, यहाँ पे अपना ये इंटेस्टाइन वाला पोर्शन। तो अब जैसे ही अपना लिक्विड फॉर्म में है तो क्या करेगा, ये बहुत फ्रीक्वेंटली यहाँ पे आएगा, ठीक है, स्टमक से होते हुए, क्योंकि लिक्विड फॉर्म में है, पूरा इंटेस्टाइन के थ्रू पास होते हुए चले जाएगा। यानी कि लिक्विड जब फॉर्म में होगा तो इसको टाइम कम मिलेगा, किसके लिए, फॉर DIGESTION के लिए, क्योंकि जल्दी से फ्लो होता हुआ निकल जाएगा। लेकिन वहीं पे जब ये कर्ड फॉर्म में आएगा तो अभी यहाँ पे तो आ गया, ठीक है, अब स्टमक में एक्चुअल DIGESTION स्टार्ट होता है, तो अब यहाँ पे इसको मान लो कर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, तो अब थ्रू द इंटेस्टाइन ये धीरे धीरे फ्लो करेगा, ठीक है, इंटेस्टाइन से इतना फ्रीक्वेंटली फ्लो नहीं करेगा जितना ये फ्रीक्वेंटली लिक्विड फॉर्म में फ्लो कर रहा था। तो मेन रीज़न क्या है, सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि मिल्क जो है एक्चुअली उसको कर्ड में कन्वर्ट क्यों करा जा रहा है, क्योंकि जब यही रीज़न नहीं पता होगा तो हमें फिर आगे पढ़ने का फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो मिल्क को कर्ड में इसलिए कन्वर्ट करा जाता है ताकि हमें क्या मिले, मोर टाइम मिले, ठीक है, किसके लिए, फॉर DIGESTION, ओके, DIGESTION के लिए कह सकते हैं, या हम कह सकते हैं फॉर एक्शन ऑफ एंजाइम्स, क्योंकि जब एंजाइम्स अपना एक्शन कर पाएँगी तो अल्टीमेटली क्या होगा, DIGESTION होगा। तो हमें ये बताना है कि मिल्क का कन्वर्जन कर्ड के अंदर किस एंजाइम के हेल्प से होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है अपना रेनिन। ओके, अब ये रेनिन कहाँ पे आकर करती है, इनको कौन सेक्रीट करता है, कैसे ये मिल्क को कन्वर्ट करती है, इसको हम समझते हैं। ओके, तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि ये सिक्रीट कौन करता है और इसका सिक्रीशन होता कहाँ पे है। तो स्टमक के अंदर सिक्रीशन होता है, स्टमक के अंदर अपने प्रेजेंट होते हैं चीफ सेल्स, ठीक है, ये सिक्रीट करते हैं अपनी दो एंजाइम्स, एक हो गया रेनिन, दूसरा हो गया अपना पेप्सिन, और ये दोनों की दोनों ही सिक्रीट होती हैं अपनी इनएक्टिव फॉर्म में, ठीक है। यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, सिर्फ रेनिन की, पेप्सिन की बात नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले लिखते हैं इसकी इनएक्टिव फॉर्म, जो कि क्या होती है, प्रोरेनिन। अब जैसे कि हमें पता है कि स्टमक में अपना HCl भी होता है, तो HCl की प्रेजेंस में ये जो एंजाइम होती है अपनी इनएक्टिव फॉर्म से कन्वर्ट हो जाती है एक्टिव फॉर्म में रेनिन के अंदर, ठीक है। अब ये रेनिन क्या करता है, अपना जो मिल्क होता है उसके अंदर प्रेजेंट होती है एक प्रोटीन जिसका नाम क्या है, सेजिन। तो इस प्रोटीन पे ये एक्ट करता है, रेनिन, ठीक है, इसको ये कन्वर्ट करता है किसके अंदर, पैरा सीजन या केसिन कह सकते हैं, बात एक ही है। अब हमें यहाँ पे क्या मिल गया, पैरासीजन मिल गया। अब ये जो अपना पैरासीजन है, ओके, ये कंबाइन करता है किसके साथ, कैल्शियम के साथ। अब ये कैल्शियम कहाँ से आया, देखो हो सकता है क्या कहते हैं अपने फूड में जो हम इंटेक कर रहे हैं उसके अंदर प्रेजेंट हो, या स्टमक इसको अवेलेबल कर रहा हो। तो ये कंबाइन करता है कैल्शियम के साथ और हमें क्या मिलता है, कैल्शियम पैरासीजनेट, और यही अपना होता है क्या, कर्ड, ठीक है। अब ये कर्ड फॉर्म में कंप्लीट हो चुका है या कह सकते हैं ट्रांसफॉर्म हो चुका है। तो अब इसके ऊपर कोई भी एंजाइम जो होगी वो ईजिली एक्ट कर जाएगी या इसको डाइजेस्ट कर जाएगी। तो अब आते हैं किसके ऊपर हम, एक दूसरी एंजाइम जिसका नाम क्या है, पेप्सिनोजन, जिसके बारे में हमने पहले डिस्कस करा था। तो पेप्सिनोजन भी एचसीएल के प्रेजेंस में कन्वर्ट हो जाती है किसके अंदर, पेप्सिन के अंदर, ठीक है। अब ये जो अपना पैरासीजनेट था इसके ऊपर पेप्सिन एक्ट करेगा, ओके, और इसको कन्वर्ट कर देगा किसके अंदर, पेप्टोन्स के अंदर। अब ये पेप्टोन्स फर्दर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएंगे तो वहाँ पे डाइपेप्टाइड रिस्पेक्ट करेंगे, ठीक है, तो उसको फिर ये कन्वर्ट कर देगा किसमें, अमीनो एसिड वगैरह में, अल्टीमेटली हो जाएगा इसका डाइजेशन, ठीक है। कहने का मतलब क्या है, देखो अपना रेनिन कहीं पे भी डाइजेशन नहीं कर रहा, ये क्या कर रहा है, बस उसकी प्रोटीन जो थी मिल्क के अंदर जो प्रोटीन थी, सीजन प्रोटीन या केसिन प्रोटीन, ठीक है, उसको ट्रांसफॉर्म करा था किसमें, पैरासीजन या पैराकेसिन में। फिर ये पैराकेसिन जो था कैल्शियम के साथ कंबाइन किया और उसने क्या बना दिया, कैल्शियम पैरासीजनेट या केसिनेट, जो कि क्या है हमारा कर्ड है। अब इसके ऊपर कोई भी एंजाइम ईजिली एक्ट कर सकती है और इसको डाइजेस्ट कर सकती है। तो ये रोल होता है अपना रेनिन का, और ये ऐसे हेल्प करता है हमें किसमें, कर्ड या कह सकते हैं मिल्क डाइजेशन में, ओके। तो इस क्वेश्चन का अपना आंसर क्या हो जाएगा, रेनिन। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।